आज हम बनाएंगे ये सिर्फ पाँच मिनट में बन जाने वाला एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी चॉकलेटी cake, जिसे आज हम बिना एग्स, बिना Oven, बिना Cooker और बिना कढ़ाई एक अलग से तरीके के साथ बनाएंगे। cake एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी रहेगा और फ्लेवर इसमें होगा snickers चॉकलेट का। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के इस cake के लिए सबसे पहले हम cake स्पॉन्ज बनाएंगे, जिसके लिए एक बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये आधा कप जितना हल्का गर्म दूध। दूध बस इतना सही गर्म होना चाहिए कि हम इसे आराम से हाथ लगा सकें। और अब इस दूध में डाल देना है एक छोटा चम्मच जितना Vinegar यानी कि सिरका। आप सेम क्वांटिटी नींबू के रस की भी ले सकते हैं। तो बस इसे मिक्स करके ना इसको पाँच मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे ताकि दूध फट जाए। अच्छा, इतनी देर में अब क्योंकि चॉकलेट स्पॉन्ज बन रही है तो मैं इसमें थोड़ा सा Coffee Powder ऐड करती हूँ, जिसके लिए एक छोटा सा सेशे मैंने यहाँ पर ये Coffee Powder लिया है। आप किसी भी ब्रांड की कॉफ़ी ले सकते हैं। और एक बड़ा चम्मच जितना इसमें डाल देंगे गर्म पानी। तो बस इसे मिक्स करेंगे और हमारी ये कॉफ़ी कंकॉक्शन तैयार हो गई है। और इसके बाद अब ये जो दूध हमने एक साइड पर रखा था, अभी आप देख रहे हो कि ये फट गया है, थक्के थक्के जैसे बन गए हैं, जैसे एक पतली सी फटी सी दही होती है, बिल्कुल वैसा ही कुछ। तो ये बन गया है हमारा होममेड Butter Milk. तो इसमें अब हम बाकी के Ingredients ऐड करेंगे, जिसके लिए डालना है एक चौथाई कप जितना Oil, साथ में डालेंगे आधा कप प्लस एक बड़ा चम्मच जितनी पिसी हुई चीनी। इन तीनों चीज़ों को ना पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है तीस से चालीस सेकंड तक, या तब तक जब तक कि सारी मिक्सचर एकदम से क्रीमी और एरी हो जाएगा। तो इसे मिक्स करने के बाद अब ये जो कॉफ़ी कंकॉक्शन हमने बना कर रखा था ये भी अब ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर है, तो इसे भी इसमें डाल के मिक्स कर लेंगे। और अब इस बोल के ऊपर हम एक छन्नी रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कप जितना मैदा। मैं आज इसे मैदे से बना रही हूँ, आप चाहो तो गेहूं का आटा भी ले सकते हो। एक छोटा चम्मच जाएगा इसमें Baking Powder और एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें जाएगा Baking Soda. वन फोर्थ cup हम इसमें डाल रहे हैं Cocoa Powder, unsweetened cocoa powder है ये, और एक पिंच नमक डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को बस छान लेना है। आ इसके बाद ना अब इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पर कभी भी ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है। तो मिक्स करने के बाद अभी ये बैटर थोड़ा थिक है, तो एक चौथाई कप जितना दूध मैंने और लिया है। आप दूध की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसे डाल के मिक्स करने के बाद अब फाइनली हमारा ये बैटर तैयार हो गया है और एकदम फ्लोई रिबन कंसिस्टेंसी है इसकी। अच्छा, वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि आज के जो cake है ना, इसे बनाने के लिए आपको सिर्फ पाँच मिनट का टाइम लगेगा। तो ऐसा हम क्या यूज़ करेंगे जिससे सिर्फ पाँच मिनट में ये cake बन जाए। तो आज इस cake को हम बनाएंगे माइक्रोवेव में, जिसमें आप रूटीन में नॉर्मल खाना गर्म करते हैं उसी मोड पर आज हम cake बनाएंगे। जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये माइक्रोवेव सेफ एक कांच का बोल लिया है। आप कोई भी माइक्रोवेव सेफ बोल ले सकते हो। बस इसको Oil से ग्रीस करना है। मोल्ड तैयार हो गया है। अब इसमें ये बैटर डाल देंगे और इसके बाद इसे टैप कर लेना है। टैप करने के लिए चाहो तो इसके नीचे टाल रख लीजिएगा, क्योंकि कांच का बोल है, टूट सकता है। या फिर इसकी बजाय ना आप टूथपिक के साथ इस तरह से इसे चला लोगे ना तो जो बड़े बड़े एयर बबल्स हैं वो निकल जाएंगे।
तो मेरा ये मोल्ड तैयार हो गया है। अच्छा, अब इस मोल्ड को मैं रखूँगी माइक्रोवेव में। माइक्रोवेव मोड यानी कि जिस पर आप रूटीन में खाना गर्म करते हैं ना, वही मोड पर आज हम cake बनाएंगे। अच्छा, माइक्रोवेव में cake बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहला होगा पावर, यानी कि आपकी माइक्रोवेव की वॉट कितनी है। जैसे मेरा माइक्रोवेव जो है ये बिल्कुल सिंपल सा है, इसमें जो मैक्सिमम पावर है वो है 750 वॉट्स। तो पावर अगर कम होगी तो टाइम आपको थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। अगर आपका माइक्रोवेव 1000 वॉट का है तो आपको 5 मिनट से भी कम टाइम लगेगा। बट मेरा ये माइक्रोवेव 750 वॉट का हाईएस्ट पावर है, तो मैंने पावर को हाईएस्ट पे सेट किया है। और अब हम अपने इस माइक्रोवेव में रखेंगे अपना ये बोल और इसे मैं 5 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर रही हूँ। ध्यान रखिए ये ओटीजी, कन्वेक्शन या फिर कोई Oven वगैरह नहीं है, ये माइक्रोवेव मोड है। तो बस 5 मिनट हुए और अब हम अपने इस cake को चेक करेंगे। वाओ, आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से ये फूल गया है, ऊपर से ड्राई भी लग रहा है। एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक करेंगे तो ये टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर आ रही है। इसका मतलब है कि cake हमारा अच्छे से बेक हो गया है। तो है ना बहुत ही आसान, सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट में आपका ये cake स्पॉन्ज बन गया है। इस तरह से आप किसी भी तरह की स्पॉन्ज को माइक्रोवेव में बना सकते हैं और ये एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है, ये मेरी गारंटी है आपसे। तो चलिए अब इस cake को थोड़ी देर के लिए ठंडा हो जाने देंगे। आ, इसके बाद अब आज का फ्लेवर है snickers cake. तो snickers चॉकलेट में रहता है कैरामल, तो जिसके लिए अब हम बनाएंगे अपनी होममेड Caramel Sauce. तो एक सॉस पैन में एक चौथाई कप जितनी मैंने यहाँ पर ये चीनी ली है, ये नॉर्मल रेगुलर वाइट चीनी है। इसे लो फ्लेम पर ना हमें कैरामलाइज़ करना है। पहले हमें इसे चलाना बिल्कुल भी नहीं है। जब साइड की चीनी थोड़ी थोड़ी सी मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी तब सॉस पैन को इस तरह से घुमाना शुरू करेंगे, बट अभी भी इसे चलाएंगे नहीं। और इस तरह से करते हुए जब आपको लगेगा कि नीचे की चीनी का कलर हल्का सा चेंज होना शुरू हो गया है, तब हम इसे चलाना शुरू करेंगे। और अब इस स्टेज पर इसे लगातार चलाते रहेंगे और तब तक चलाना है जब तक कि सारी चीनी मेल्ट हो जाएगी। और जब चीनी मेल्ट हो जाएगी तब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच जितना Butter. मैंने अमूल सॉल्टेड Butter यूज़ किया है, इसे भी फटाफट से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही में इसमें जाएगी एक चौथाई कप जितनी Cream. अमूल फ्रेश Cream है ये, आप घर की मलाई भी ले सकते हैं। और इसे भी बस फटाफट से मिक्स कर लेना है। और जैसे ही सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी गैस को बंद कर देंगे और हमारी ये होम मेड Caramel Sauce बनकर तैयार हो गई है। तो है ना बहुत ही आसान, और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख ही रहे हैं कितनी यमी लग रही है ये। तो अब इस Caramel Sauce को आप जैसे चाहो वैसे यूज़ कर सकते हो। बटर स्कॉच आइसक्रीम के ऊपर डालो, केक्स के ऊपर पोर करो, या फिर बनाओ ये snickers cake या स्निकर चॉकलेट भी बना सकते हो वैसे आप घर पर। तो मैं आज स्निकर cake में इसे यूज़ करूँगी। फ़िलहाल के लिए अभी ये गर्म है, इसे एक साइड पर रख देते हैं और इसे ठंडा हो जाने देंगे। अच्छा, अब इस cake के लिए हमें थोड़ी सी Cream को विप कर लेना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप यानी कि आधा कप प्लस एक चौथाई कप जितनी ली है Cream. ये नॉन डेयरी व्हिपिंग Cream है, आप इसमें कोई सी भी Cream ले सकते हो जिसमें फ़ैट कंटेंट कम से कम 30% हो ताकि वो विप हो सके। Cream को विप करना है स्टिफ पीक्स आने तक। थोड़ी देर में Cream में स्टिफ पीक्स भी बनने लग गई हैं। बोल को अगर उल्टा करके चेक करोगे तो ये गिरनी नहीं चाहिए, इसका मतलब है कि Cream अच्छे से विप हो गई है।
तो Cream को जब तक यूज़ ना करें तब तक के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे। अच्छा, अब इसके बाद snickers cake के लिए हम थोड़ी सी मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे, जिसके लिए एक पैन में मैं यहाँ पर ये एक चौथाई कप जितनी मूंगफली ले रही हूँ। मेरे पास कच्ची मूंगफली थी, इसीलिए मैं इसे थोड़ा सा रोस्ट कर रही हूँ। अगर आपके पास ऑलरेडी रोस्टेड यानी कि भुनी हुई मूंगफली है तो इस स्टेप को आप स्किप कर दीजिएगा। तो मूंगफली को लो फ्लेम पर रोस्ट करना है और थोड़ी देर में जब आप देखोगे कि मूंगफली का जो छिलका है ना, ये अपने आप से ईजिली निकलना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब है कि मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गई है। हल्का हल्का सा कलर भी चेंज हुआ है इसका और छिलका भी आसानी से निकल रहा है। तो बस ये रोस्टेड पीनट्स यानी कि मूंगफली भी तैयार हो गई है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। अच्छा, अब इसके बाद ये जो Caramel Sauce हमने ठंडी होने के लिए रखी थी ना, अब ये भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ गई है। तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ आधा कप जितना दूध। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला दूध है, उबला हुआ दूध था। अच्छा, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आज का ये जो snickers cake मैं बना रही हूँ ना, इसमें कैरमल का जो फ्लेवर है ना, इससे मैं अपने cake को सोक करूँगी ताकि अंदर तक वो कैरमल का फ्लेवर आ जाए इसमें। आप चाहो तो इसकी बजाय आप नॉर्मल दूध से या शुगर सिरप से भी अपने cake को मॉइस्ट कर सकते हो और फिर ऊपर से कैरमल की एक लेयर दे दीजिएगा, जैसे भी आपको पसंद हो। और इसके बाद अब ये जो cake ठंडा होने के लिए रखा था, अब ये भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक फोक या फिर टूथपिक के साथ ना इसको इस तरह से जगह जगह पर प्रिक कर लेंगे। ऐसा करने से ये जो कैरेमल वाला Milk है ना, ये अंदर तक अब्जॉर्ब हो जाएगा इस cake के। अच्छा, मैं फिर से बता रही हूँ, आप Caramel Sauce को एक लेयर की फॉर्म में भी लगा सकते हैं। तो अब इसे प्रिक करने के बाद ये जो कैरेमल वाला दूध हमने बना कर रखा है, इसे मैं डाल रही हूँ अपने इस cake के ऊपर। तो ये सारा दूध हमें इसके ऊपर डाल देना है। इसके बाद हल्का हल्का से एक बार मैं फिर से प्रिक कर रही हूँ ताकि दूध अंदर तक अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। आ, इसके बाद ना अब इस बोल को हम एक साइड पर रख देंगे या थोड़ी देर के लिए आप फ्रिज में रख दीजिए। इतनी देर में ये जो दूध कैरेमल वाला है ना, ये अच्छे से cake उसे अब्जॉर्ब कर लेगा। अच्छा, अब इसके बाद एक लास्ट तैयारी हमारी जो रह गई है snickers cake के लिए, जिसके लिए हमें बनाना है मिल्क चॉकलेट का गनाश। तो मैंने यहाँ पर ये 150 ग्राम जितनी मिल्क कंपाउंड चॉकलेट ली है। इसके लिए मिल्क कंपाउंड चॉकलेट ज़्यादा अच्छी लगती है, आप चाहो तो डार्क चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हो या दोनों को मिक्स भी कर सकते हो। और इसमें अब मैं डाल रही हूँ 75 ग्राम जितनी Cream, अमूल Cream है ये। इन दोनों चीज़ों को मेल्ट कर लेना है। आप माइक्रोवेव में मेल्ट कर सकते हो या फिर डबल बॉयलर मेथड ले लो, जिसके लिए सॉस पैन में पानी को गर्म करके इसके ऊपर ये बोल रखेंगे और इसे अब लगातार चलाते रहेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि पानी की हीट की वजह से चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। बहुत ईजीली बन जाता है ये चॉकलेट गनाश। तो बस थोड़ी देर में हमारी ये चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसी के साथ हमारा ये मिल्क चॉकलेट का गनाश बनकर तैयार हो गया है। तो बस इस गनाश को अब हम एक साइड पर रखेंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर आ जाने देंगे। आ, इसके बाद अब इतनी देर में ये जो मूंगफली हमने रोस्ट करके रखी थी, अब ये भी ठंडी हो गई है। तो इसको इस तरह से ना मसल मसल कर इसके ऊपर का छिलका हम निकाल देंगे।
और छिलका निकालने के बाद अब एक मोटर पेसल में मैं डाल रही हूँ इस मूंगफली को और हल्का दरदरा हम इसे कूट लेंगे। हल्का सा बस दरदरा क्रश कर लीजिएगा। और इसके बाद अब ये जो गनाश हमने बना कर रखा था, इसमें मैं ये मूंगफली भी डाल रही हूँ। इसमें ना ये चॉकलेटी पीनट्स जो होती है ना, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो बस ये सारी मूंगफली डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और गनाश हमारा बिल्कुल तैयार है। इसे एक साइड पर रख के ठंडा हो जाने दो। और इतनी देर में अब ये जो cake हमने रखा था एक साइड पर, अब आप देख रहे हो कि जितना भी दूध हमने इसमें डाला था, ये इसने अब अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है। इससे ना cake के अंदर तक कैरेमल का फ्लेवर आ जाएगा और cake सुपर मॉइस्ट बनेगा। अच्छा, अब इसके बाद सबसे पहले ये जो Cream विप करके रखी थी, इस सारी Cream को हम इसके ऊपर डाल देंगे और इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे, थोड़ा स्मूथ कर लेंगे इसे। और इसके बाद अब फाइनल लेयर इसके ऊपर जाएगी हमारी ये पीनट्स वाले चॉकलेट गनाश की। ध्यान रखिए कि गनाश रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। तो ये सारा का सारा गनाश डाल के इसे अच्छे से फैला लेंगे और इसी के साथ हमारा ये फाइनली आज का स्निकर cake का मोल्ड बनकर तैयार हो गया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे, आधे पौने घंटे के लिए, ताकि Cream थोड़ी सी ठंडी होकर सेट हो जाए, गनाश भी सेट हो जाएगा, फिर सर्व करेंगे। तो थोड़ी देर के बाद फाइनली अब हमारा ये गनाश सेट हो गया है और इसी के साथ तैयार हो गया है आज का हमारा ये पाँच मिनट में बन जाने वाला snickers cake. आप देख रहे हो ना कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। तो बस अब स्लाइसेस में कट करो एंड डिग इन। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये cake. चॉकलेट स्पॉन्ज जो है इसमें एकदम सुपर सॉफ्ट और सुपर मॉइस्ट बनेगी। साथ में इसमें स्निकर cake का फ्लेवर दिया है मैंने। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी और पाँच मिनट में आप किसी भी तरह की स्पॉन्ज बना सकते हैं। तो है ना बहुत ही आसान cake बनाना। तो अब आप भी इसे ट्राई करिए, मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हो। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।